बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम Monetary Policy के गोल्स, टूल्स, कन्वेंशनल टूल्स भी और नॉन कन्वेंशनल टूल्स भी बड़ी डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। नॉमिनल एंकर को भी डिस्कस कर चुके हैं और पाकिस्तान की Monetary Policy स्ट्रैटेजी को भी डिस्कस कर चुके हैं। अब हम ये देखते हैं कि जो Global Financial Crisis आया, जिसके ऊपर पहले भी कई काफ़ी टाइम डिस्कशन कई लेक्चर्स में हुई है, अब हम ये देखते हैं कि जो Monetary Policy को हम डिस्कस अभी तक कर चुके हैं, जो Monetary Policy के बारे में हम अभी तक सीख चुके हैं, उस नॉलेज की बेस पे हम ये देखते हैं कि जो Global Financial Crisis गुजरा है 2006-2009, ये जो Global Financial Crisis था, इसने Monetary Policy के ऊपर क्या असरात छोड़े। मतलब ये है कि कौन सी ऐसी बातें हमें उस एक्सपीरियंस से, Global Financial Crisis के एक्सपीरियंस से सीखने को मिलती हैं Monetary Policy के बारे में, उनको डिस्कस करना भी जरूरी है। तो ये दो लेक्चर्स के अंदर मैं ये डिस्कस करूंगा कि Monetary Policy के लिए क्या लेसन्स हैं Global Financial Crisis के अंदर। पहला जो है वो ये है कि जो फाइनेंशियल मार्केट्स या फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर डेवलपमेंट्स हो रही होती हैं, उनका जो आपकी इकोनॉमी है उसके ऊपर जो इफेक्ट होता है वो Global Financial Crisis से पहले इकोनॉमिस्ट इतना इफेक्ट कंसीडर नहीं करते थे। मतलब यह है कि एक फाइनेंशियल सेक्टर है, एक आपकी रियल इकोनॉमी है। फाइनेंशियल सेक्टर से मुराद जहां पे आपका मॉनेटरी सेक्टर है या बैंकिंग सेक्टर है, जबकि दूसरी तरफ आपका जो रियल सेक्टर है उसमें आपका एग्रीकल्चर आता है, आपकी इंडस्ट्री आती है, आपका सर्विसेज सेक्टर आता है, उसमें एम्प्लॉयमेंट आती है, जो आपके रियल इकोनॉमिक डिसीजंस जहां पे हो रहे होते हैं, जहां पे आपकी जॉब्स हैं, जहां पे आप शॉपिंग करते हैं, वो आपका रियल सेक्टर है। या इसी तरीके से पब्लिक सेक्टर भी होता है जिसे गवर्नमेंट सेक्टर कह सकते हैं। तो पॉइंट यह है कि अगर फाइनेंशियल सेक्टर में प्रॉब्लम आता है तो प्रॉब्लम तो बाकी सेक्टर्स में उसकी वजह से जरूर आएगा, लेकिन Global Financial Crisis से पहले इतना क्लियर नहीं था कि इतना सीवियर प्रॉब्लम हो सकता है फाइनेंशियल क्राइसिस की वजह से रियल इकोनॉमी की साइड पे। यानी कि हमने पहले बड़ी डिटेल में पढ़ा है कि जो फाइनेंशियल फ्रिक्शंस होती हैं, जो एसिमेट्रिक इंफॉर्मेशन की वजह से होती हैं, वो लेंडिंग और बारोइंग में यानी कि क्रेडिट क्रिएशन के अंदर हर्डल का रोल प्ले करती हैं। तो जब Global Financial Crisis आया तो ये फ्रिक, फाइनेंशियल फ्रिक्शन जो है ये सीवियरली इंक्रीज हो गई और उसकी वजह से जो क्रेडिट का प्रोसेस है वो सीवियरली इफेक्ट हुआ, यानी कि ऑलमोस्ट रुक गया, और उसकी वजह से जो इकोनॉमिक क्राइसिस आया उसके बाद वो बहुत सीवियर था, यानी कि इससे पहले ऐसा एंटिसिपेटेड ही नहीं था कि फाइनेंशियल क्राइसिस की वजह से या फाइनेंशियल प्रॉब्लम की वजह से इतना बड़ा इकोनॉमिक क्राइसिस आ सकता। तो Global Financial Crisis के बाद हमें यह बात समझ आ गई कि जब फाइनेंशियल क्राइसिस के चांसेस बन रहे हों तो उसको सीरियस लेना चाहिए मॉनेटरी अथॉरिटी को, इसलिए कि उसकी वजह से फिर इकोनॉमिक क्राइसिस आ सकता है। सेकंड, हमने ये ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है कि जब फाइनेंशियल क्राइसिस आया तो डेवलप्ड कंट्रीज के अंदर जहां पे ये प्रॉब्लम हुआ इनिशियली, वहां पे स्पेशली यूएस इकोनॉमी, तो वहां पे जो इंटरेस्ट रेट था वो कम होते होते जीरो के करीब चला गया। और जीरो लोअर बाउंड इसको इसलिए कहते हैं कि इंटरेस्ट रेट जीरो तक जा सकता है, उससे नीचे तो नहीं जाएगा। तो अब ये जो जीरो लोअर बाउंड का प्रॉब्लम है ये बहुत सीवियर प्रॉब्लम हो सकता है। ये कैसे प्रॉब्लम हो सकता है? ये इस तरह प्रॉब्लम हो सकता है कि सबसे पहले तो Monetary Policy के कन्वेंशनल टूल्स ही फेल हो जाते हैं। जैसे Monetary Policy जब इकोनॉमिक क्राइसिस की सिचुएशन हो तो वो लूज बनाई जाती है। अब लूज बनाने का तरीका यह है कि given inflationary expectation nominal interest rate को कम किया जाता है ताकि रियल इंटरेस्ट रेट कम हो जाए और पॉलिसी लूज हो जाए। उससे लोग जो है वो बोरो करें, इंडस्ट्रियलिस्ट बोरो करें, बिजनेसेस बोरो करें और इन्वेस्टमेंट को बढ़ाएं ताकि इकोनॉमी क्राइसिस से बाहर आए। लेकिन चूंकि इंटरेस्ट रेट सेंट्रल बैंक का टूल है और इंटरेस्ट रेट तो जीरो के करीब चला गया है, तो जीरो से नीचे कैसे करें? तो इसको कहते हैं ये एक प्रॉब्लम आ गया। तो फिर वहां पे नॉन कन्वेंशनल टूल्स यूज होते हैं जो बड़ी डिटेल में हमने डिस्कस की है। लिक्विडिटी प्रोविजन होती है, लार्ज स्केल एसेट परचेजेस होते हैं, फॉरवर्ड गाइडेंस हो सकती है, तो डिफरेंट तरह के जो है वो नॉन कन्वेंशनल टूल्स हो सकते हैं। लेकिन हमें यह भी पता है कि उन नॉन कन्वेंशनल टूल्स की भी फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद इफेक्टिवनेस बहुत ज्यादा नहीं है। तो जब कन्वेंशनल टूल्स फेल हो जाएं, नॉन कन्वेंशनल टूल्स आप यूज कर सकें लेकिन उसकी इफेक्टिवनेस कम हो, तो फिर जीरो लोअर बाउंड को पहले ही अवॉइड करना चाहिए, यानी कि ऐसी सिचुएशन डेवलप ही नहीं होने देनी चाहिए जिससे इंटरेस्ट रेट जीरो के करीब चला जाए। थर्ड जो है वो ये है कि जो क्लीनिंग अप स्ट्रैटेजी है या क्लीनिंग अप प्रोसेस है। अब क्लीनिंग अप का मतलब यह है कि जब फाइनेंशियल क्राइसिस हो जाता है उसके बाद अब सेंट्रल बैंक अपनी पॉलिसी के जरिए इस मेस को, इस प्रॉब्लम को क्लियर करे, क्लीन करे। क्या मतलब? इकोनॉमिक रिकवरी की तरफ वापस इकोनॉमी को ले जाए। तो ये हमें लेसन ये मिला कि ये रिकवरी प्रोसेस बहुत स्लो होता है, अनएम्प्लॉयमेंट लंबे अरसे तक परसिस्ट करती है, आउटपुट पोटेंशियल से नीचे ज्यादा देर तक परसिस्ट करती है, ठीक है, और गवर्नमेंट का डेट बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, और ये इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स एकदम से जाते भी नहीं है। इसका मतलब यह है कि फाइनेंशियल क्राइसिस हमें अवॉइड करना है पहले ही, क्योंकि अगर एक दफा इन्फ्लेशन फाइनेंशियल क्राइसिस हो गया तो फिर उसके बाद जो उसकी क्लीन अप स्ट्रेटेजी है इट विल टेक टाइम. और फोर्थ जो लेसन हमने लर्न किया है वो ये है कि जो प्राइस एंड आउटपुट स्टेबिलिटी है they do not ensure financial stability. यानी कि अगर आपकी इकोनॉमी में आप जस्ट प्राइसेस को स्टेबल कर लें और फाइनेंशियल सेक्टर की तरफ देखें भी ना और फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को अपने ऑब्जेक्टिव की लिस्ट में से बिल्कुल ही निकाल दें, तो ये याद रखें सिर्फ प्राइस या आउटपुट की स्टेबिलिटी से फाइनेंशियल स्टेबिलिटी इंश्योर नहीं होती। इनफैक्ट जो दुनिया ने देखा वो ये कि प्रायर टू फाइनेंशियल क्राइसिस बहुत ज्यादा प्राइस स्टेबिलिटी थी और इनफैक्ट फाइनेंशियल क्राइसिस की तरफ जो फैक्टर्स लेके गए उनमें से एक प्राइस स्टेबिलिटी भी थी।
या आउटपुट स्टेबिलिटी भी थी। उसकी वजह यह है कि जब बहुत ज्यादा स्टेबल एनवायरनमेंट था तो लोगों ने रिस्क भूल दिया, लोग रिस्क भूल गए और रिस्क भूलने के बाद उन्होंने एक्सेसिव रिस्क टेकिंग की और उसकी वजह से जो है अल्टीमेटली Financial Crisis आया। तो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट हमने लर्न करना है इस एक्सपीरियंस से वो ये है कि प्राइस और आउटपुट की स्टेबिलिटी खुद ब खुद फाइनेंशियल स्टेबिलिटी इंश्योर नहीं करती, बल्कि सेंट्रल बैंक को फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के लिए कुछ एक्स्ट्रा मेजर्स लेने पड़ेंगे। Thank you.